स्वागत है आप सभी छात्रों का आपके अपने इस चैनल Study With Tiger पर। तो इसके पहले वाले सेशन में हिस्ट्री की जो हमारा चैप्टर नंबर सिक्स था बौद्ध धर्म, उसके प्रचार के बारे में हमने आपको बताया था कि बौद्ध धर्म का प्रचार किन किन स्थानों पर और किस तरीके से किया गया था। उन प्रचार के माध्यम से बुद्ध, महात्मा बुद्ध जो थे उन्होंने क्या-क्या दर्शन दिए थे और महात्मा बुद्ध के कौन-कौन से अनुयायी थे, उनका क्या योगदान उनके धर्म के प्रचार प्रसार में था। आज का जो हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है बौद्ध धर्म की समितियों के बारे में। ये जो टॉपिक है वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जैसा कि हम जानते हैं, महात्मा बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हो जाती है। उनकी मृत्यु के बाद उनके धर्म से संबंधित, उनके धर्म के व्याख्या को लेकर, उनके धर्म के प्रचार प्रसार को लेकर के बौद्ध धर्म के जितने भी अनुयायी हैं उनके बीच में एक वार्तालाप होती है और वो लोग क्या करते हैं, संगीतियों का आयोजन करते हैं। संगीतियों का आयोजन का मतलब ये होता है कि महात्मा बुद्ध के बाद अब इस धर्म को कैसे बढ़ाया जाए, इस धर्म के प्रचार प्रसार को और आगे कैसे आम जन तक पहुंचाया जाए। इसी को लेकर के बौद्ध धर्म में चार संगीतियाँ आयोजित की जाती हैं। उसी संगीतियों के बारे में आज हम आपको बताएंगे। तो आइए देखते हैं महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद जो संगीतियाँ आयोजित की गई थी उनके बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बौद्ध संगीतियों में जो प्रथम बौद्ध संगीति है वो आपकी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, अर्थात महात्मा बुद्ध की मृत्यु के ठीक उपरांत चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया जाता है। इसके आयोजन का जो स्थान रहता है वो राजगृह की सप्तवर्णी गुफा में रहता है। इसका जो शासनकाल है अर्थात प्रथम बौद्ध संगीत जो हुई थी वो अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी। इसकी जो अध्यक्षता की थी वो महाकश्यप ने की थी और जो प्रथम बौद्ध संगीति है उसका परिणाम ये था कि बुद्ध की जो शिक्षाएं थी वो उनका दो भागों में विभाजन हो गया था, अर्थात सुत्त पिटक एवं विनय पिटक। सुत्त पिटक की रचना आनंद ने की थी जो उनके प्रिय शिष्य थे, और विनय पिटक की रचना उपाली ने की थी, वो भी उनके प्रिय शिष्य थे। सूत्र पिटक पिटक में महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं के बारे में बताया गया है। विनय पिटक में महात्मा बुद्ध के आचार विचार और नियमों के बारे में बताया गया है, जो बौद्ध भिक्षु या भिक्षुणियाँ जिन नियमों का पालन करते थे। अब आते हैं द्वितीय बौद्ध संगीत में। द्वितीय बौद्ध संगीत जो आपकी हुई थी वो महात्मा बुद्ध के सौ वर्ष के मृत्यु के उपरांत तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। और द्वितीय जो बौद्ध संगीत हुई थी वो वैशाली में हुई थी। इसका जो शासक था उस समय का वो आपका था कालाशोक, और इसकी जो अध्यक्षता की थी सब्बकामी या शर्वकामी ने की थी। किसने की थी? शब्बकामी या शर्वकामी ने द्वितीय बौद्ध संघ की अध्यक्षता की थी। द्वितीय बौद्ध संघ जो संगीति है उसका परिणाम क्या निकला? तो द्वितीय बौद्ध संगीत में थेरवाद के दस नियमों की व्याख्या को लेकर के आपस में ही विवाद हो गया। उस विवाद के बाद जो बौद्ध धर्म था वह दो भागों में बट जाता है। उन दो भागों में प्रथम जो था वो था थेरवाद या जिसे हम स्थविरवाद कहते थे। थेरवाद या स्थविरवाद कहते थे, जिसके अगुवाई महाकच्चायन करते थे। दूसरा जो था वो था महासंघिक या सर्वास्तिवाद, जिसकी अगुवाई महाकश्यप करते थे। थेरवाद जो था वो परंपरावादी विचारधारा का अनुसरण करता था, लेकिन जो सर्वास्तिवाद था या महासंघिक था वो परंपरावादी विचार के साथ साथ नवीन विचारधारा का भी अनुसरण करता था। अब आते हैं हम तृतीय बौद्ध संगीत में। तृतीय बौद्ध संगीत आपकी ढाई सौ ईसा पूर्व आयोजित की जाती है। स्थान इसका होता है आपका पाटलिपुत्र अशोक राम बिहार। अर्थात पाटलिपुत्र में अशोक राम बिहार एक जगह है, वहाँ इसका आयोजन किया जाता है। तृतीय बौद्ध संगीत जो होती है वो अशोक के शासनकाल में आयोज आयोजित होती है और इसकी जो अध्यक्षता करते हैं वो मोगल पुत्तिस इसकी अध्यक्षता करते हैं। अर्थात तृतीय बौद्ध संगीत में यह बताया गया है कि अशोक जो था उसने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था, उसी के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत आयोजित की की गई थी। मोगल पुत्तिस ने इसकी अध्यक्षता की थी और इसी तृतीय बौद्ध संगीत में एक नए पिटक अर्थात तीसरे जो पिटक हैं अभिधम्म पिटक की रचना की जाती है। अर्थात तृतीय बौद्ध संगीत में तृतीय पिटक अभिधम्म पिटक की रचना की जाती है। अभिधम्म पिटक का जो विषय है, जिस पर अभिधम्म पिटक आधारित है, वो बौद्ध धर्म के दर्शन की व्याख्या को लेकर इस पर वर्णित किया गया है। अर्थात अभिधम्म पिटक में बौद्ध धर्म की दर्शन की व्याख्या का वर्णन है। अगला देखते हैं चतुर्थ बौद्ध संगीति। तो जो चतुर्थ बौद्ध संगीति है वो प्रथम शताब्दी ईस्वी में, अर्थात अब ईसा पूर्व खत्म हो जाता है और प्रथम शताब्दी ईस्वी में जो आपकी चौथी बौद्ध संगीति है वो आयोजित की जाती है। और ये जो आयोजित है वो स्थान जो है आपका कुंडलवन विहार कश्मीर में पड़ता है। अर्थात चतुर्थ बौद्ध संगीति कुंडलवन विहार कश्मीर में आयोजित की जाती है, जिसका जो शासक होता है वो आपका कनिष्क होता है। इसकी अध्यक्षता वसुमित्र करते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट जो ये है कि अगर ये पूछा जाता है कि इसका उपाध्यक्ष कौन था, तो वो थे अश्व घोष। अर्थात चतुर्थ बौद्ध संगीत की अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी और उसकी उपाध्यक्षता अश्वघोष ने की थी। चतुर्थ बौद्ध संगीति का जो परिणाम था वो ये था कि बौद्ध धर्म पुनः दो बहुत बड़े संप्रदायों में विभक्त हो जाता है। उन दो बहुत बड़े संप्रदायों में पहला संप्रदाय है आपका हीनयान, ये जो विचारवाद, जो परंपरावादी विचारधारा है उसका अनुसरण करता है, और महायान जो नवीन विचारधारा है उसका अनुसरण करता है। इसके पहले वाले सेशन में हमने आपको तीन संप्रदायों के बारे में बताया था, जिसमें से हीनयान संप्रदाय, महायान संप्रदाय एवं वज्रयान संप्रदाय थे। तो जो दोनों यान संप्रदाय हैं, हीनयान एवं महायान, इनका, इनकी जो व्याख्या मिलती है वो चतुर्थ बौद्ध संगीत के बाद मिलती है। अर्थात चतुर्थ बौद्ध संगीत के बाद आपका बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान दो धर्मों संप्रदायों में विभाजित हो जाता है। अगला जो इम्पोर्टेंट है वो संगीत ही नहीं बल्कि पांचवी बौद्ध समिति है। ये पांचवी जो बौद्ध समिति है वो हर्षवर्धन के शासनकाल में जो है आयोजित की जाती है। कहाँ आयोजित की जाती है? कन्नौज में। ठीक, इसका जो शासक होता है वह हर्षवर्धन होता है। अध्यक्षता इसकी कौन करता है? ह्वेनसांग करता है इसकी अध्यक्षता।
और इसका जो परिणाम ये होता है कि बौद्ध धर्म में अब महायान धर्म की श्रेष्ठता स्थापित कर दी गई थी। पांचवी जो बौद्ध समिति थी वो केवल और केवल महायान धर्म की श्रेष्ठता को साबित करने के लिए हर्षवर्धन द्वारा आयोजित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता ह्वेनसांग ने की थी। तो आज हमने आपको बौद्ध धर्म की जो समितियां थीं उसके बारे में हमने आपको बताया कि बौद्ध धर्म की संगीतियां जो थी वो कौन थी। प्रथम संगीति, द्वितीय संगीति, तृतीय संगीति, चतुर्थ संगीति, इसके बाद पांचवी जो होती है वह समिति आयोजित होती है। इन संगीतियों के बारे में हमने आपको बताया कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी, किसके शासनकाल में आयोजित की गई थी और इसका सब्जेक्ट क्या था, इसका परिणाम क्या था। ये जो समितियां हैं वह आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्ज़ाम के जो पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो आइए देखते हैं कि अगर आपके एग्ज़ाम में इससे संबंधित, समितियों से संबंधित, संगीतियों से संबंधित अगर कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो वो किस प्रकार से पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आपसे पूछा जा सकता है कि प्रथम बौद्ध संगीति किस ईस्वी में आयोजित की गई थी। तो आपको, हमने आपको बताया कि प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में आयोजित की गई थी। इसी तरीके से उसकी अध्यक्षता किसने की थी संगीतियों की, उसका स्थान कहाँ था और उसके परिणाम क्या निकले थे। इनको आप जो हमने आपको बताया है संगीतियों के बारे में, उनके आयोजन स्थल के बारे में, उनके शासक के बारे में और उनके परिणाम के बारे में, इसको आप अच्छे तरीके से पढ़िएगा और इसको कहीं ना कहीं एक पेपर पे अच्छे तरीके से नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये यूपीएससी का, पीसीएस का इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जहाँ से कोई ना कोई कोई क्वेश्चन प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी बार-बार पूछा जाता है। इसलिए इस क्वेश्चनों को, इन संगीत से संबंधित क्वेश्चनों को आप बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार कर लें। तो आज के जो हिस्ट्री का सेशन था बौद्ध धर्म की संगीतियों के आयोजन के बारे में, वो हमने आपको पढ़ा दिया। अगला जो हिस्ट्री का सेशन होगा वो कल होगा कि बौद्ध धर्म के उदय के क्या कारण थे, बौद्ध धर्म के पतन के क्या कारण थे और बौद्ध धर्म में जो विशेष तथ्य हैं वो तथ्य कौन-कौन से हैं। तो आज की जो मेरी अपनी क्लास है हिस्ट्री सेशन की, बौद्ध संगीतियों की, वो अब यहीं समाप्त होती है। हम आपसे अगली क्लास में मिलते हैं कल के हिस्ट्री के सेशन में। तो ये आपका जो चैनल है Study With Tiger आपके अपने परिवार के तरीके से है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एवं सब्सक्राइब करें। इसी के साथ हमारा ये सेशन आज का समाप्त होता है। हम आपसे मिलते हैं कल के सेशन में। जय हिंद, जय भारत।